नमस्कार। आज का जो हमारा टॉपिक है class twelfth chapter fourth exercise 4.1 4.1 और इस एक्सरसाइज से पहले जो Intro है हम वो पिछली वीडियो में कर चुके हैं। 4.1 के दो क्वेश्चन हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। तो ये जो एक्सरसाइज जो हमारी वीडियो है ये एक्सरसाइज 4.1 के थर्ड क्वेश्चन से स्टार्ट है। जैसे थर्ड के जो फर्स्ट टू पार्ट है मैंने छोड़ दिए हैं क्योंकि इसने पूछा कि find the value of x so that the given matrix is singular. अब आप ये बताइए Matrix अगर सिंगुलर है तो उस मान के चलिए इस Matrix को मैंने ए मान लिया, ठीक है, जैसे इस Matrix को क्या मान लिया ए, तो उसका ए डिटरमिनेंट क्या होगा, जीरो होगा। सिंगुलर Matrix कौन सी होती है जिसका डिटरमिनेंट क्या होता है, जीरो। तो डिटरमिनेंट ऑफ ए क्या होगा, जीरो। अब एक्सपेंडिंग फर्स्ट रो, एक्सपेंड करते हैं फर्स्ट रो को, ठीक है, फर्स्ट रो को एक्सपेंड करते हैं। जब हम फर्स्ट रो को एक्सपेंड करते हैं तो क्या होता है, ये एज it is आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं। जैसे ये छोड़ देंगे, ये छोड़ देंगे, जैसे इसके सामने वाला जो रो है वो छोड़ देंगे, कॉलम छोड़ देंगे। जैसे क्या होगा, इसकी इसकी मल्टीप्लाई माइनस ये, ठीक है, ये कर दिया। फिर देखो यहाँ माइनस है तो माइनस आएगा, बट यहाँ पे माइनस तीन पहले है तो प्लस हो गया, तीन एज it is. अब क्या करेंगे, ये कॉलम छोड़ देंगे। जैसे आप देखो अब हम क्या करेंगे, ये कॉलम छोड़ देंगे और ये कॉलम छोड़ देंगे, तो आपका क्या बचा, माइनस के पांच चार और दो एक्स माइनस छः। तो माइनस के पांच और एक्स माइनस छः की मल्टीप्लाई, यानी कि आपको बताया लेफ्ट से चलेगी Matrix, इसकी मल्टीप्लाई माइनस चार गुणा दो आठ, ठीक है, ये आ गया। फिर क्या करते हैं, चार चार में क्या करते हैं, इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे और इसको छोड़ देंगे। यानी जब इसको छोड़ देंगे तो क्या होगा, माइनस पांच गुणा एक एक्स प्लस टू इंटू चार, ठीक है, ये हो गया भाई, बराबर क्या आएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि Matrix है जो सिंगुलर है। अब जैसे देखिए जब हम इसको सोल्व करते हैं, जैसे इसकी मल्टीप्लाई अंदर कर दी तो ये आया हमारा, अब इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दी तो ये आया, ऐसे इसकी मल्टीप्लाई कर दी तो ये आया, बराबर जीरो, ऐसे ही चलता रहेगा। इनकी मल्टीप्लाई करने के बाद ये जैसे हमारे पास में आया। अब क्या होगा, जैसे माइनस के बारह और दो कितने हो गए, माइनस के चौदह। अब इनको सोल्व कर दिया, जैसे माइनस के पांच और आठ, ठीक है, जैसे आपने पता है, और तीस में से आठ गया, माइनस प्लस के बाईस बच गए, यहाँ पे माइनस के आठ और माइनस के पांच कितने हो गए, तेरह हो गए। अब क्या करेंगे, x की मल्टीप्लाई इसके साथ और वन की, अब तीन की इसके साथ और चार की, तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद ये आता है। जब इनको सोल्व करेंगे, जैसे x की पावर तीन एक है, ये एज it is, चार x square plus x square है, ठीक है, ये माइनस का तीन एक्स स्क्वायर बच गया। फिर माइनस के चौदह एक्स है, माइनस के चार एक्स, माइनस के पंद्रह एक्स, माइनस के सोलह एक्स। जब आप इनको सोल्व करेंगे तो क्या बचेगा, उनचास एक्स, और ये छप्पन और बावन चौदह ये कट जाएगा, बराबर जीरो, ठीक है। अब आप जैसे देख रहे हैं कि ये क्या आ रहा है, x cube minus three x square minus forty nine x, तो आप इसमें से एक्स को कॉमन ले सकते हैं।
जैसे देखो इसमें से x को कॉमन ले लिया, x को जब कॉमन लिया, जैसे देखो x को कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा, x square minus three x minus forty nine x, ठीक है। अब या तो x की वैल्यू जीरो होगी या फिर इसकी वैल्यू जीरो होगी, x की जीरो। जब इसकी जीरो होगी तो आप चेक कर सकते हैं इसके फैक्टर नहीं बनते, तो क्योंकि आप देखते हैं कि मल्टीप्लाई उनचास हो तो ऐसे दो ही होते हैं, सात सात उनचास या उनचास और एक। तो जैसे देखो आप क्या करते हैं, इसको क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है, जो कौन सा formula, minus b plus minus b square minus चार A C divide by two A, ये वाला फार्मूला होता है ना जो क्वाड्रेटिक फार्मूला, ये यूज करते हैं जी हम। तो जैसे देखो minus b plus minus b square, b ये होता है माइनस चार A C, minus minus plus हो जाएगा क्योंकि सी माइनस है, ठीक है, तो ये आ जाएगा। अब नौ प्लस एक सौ छियानवे कितना हो गया, दो सौ पाँच अंडर रूट हो गया। तो आपका आंसर क्या आया, माइनस माइनस प्लस तीन प्लस माइनस दो सौ पाँच under root divide by two, या फिर एक्स की वैल्यू जीरो और ये दो आंसर आए। अब फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन देखिए, फोर्थ क्वेश्चन में क्या पूछा है, माइनर और को फैक्टर पूछा है, ठीक है। तो जैसे देखो माइनर भी पूछा गया है, को फैक्टर भी पूछा गया है। ये पूछा कि इसने माइनर बताइए, को फैक्टर बताइए। जैसे मैंने इसके माइनर बता दिया, को फैक्टर मैं आपको आगे बताऊंगा, चलो देखते हैं, यहीं पे बताते हैं। देखो A is equal to this, determinant of A लिख देंगे, एम वन वन क्या आएगा, मैं बता चुका हूं आपको Intro वीडियो में, एम वन वन ये है। तो आप क्या करते हैं, इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे, तो पांच एक माइनस एक दो बच गया, ठीक है। तो जब आप सोल्व करेंगे, यहां से लेफ्ट से स्टार्ट करते पांच दूनी दस, माइनस माइनस प्लस हो जाए तो ग्यारह आ गया, ठीक है। ऐसे ही एम तेरह निकालते हैं क्योंकि माइनर को एम से डिनोट करते हैं। एम तेरह जैसे ये छोड़ देंगे, ये छोड़ देंगे, तीन जीरो पाँच एक, तो तीन एक कम तीन माइनस जीरो तीन आ गया, ठीक है। अब ऐसे ही आप अगले एलिमेंट के निकाल लेंगे। अब मैं पिछली वीडियो में आपको टू, जो टू क्रॉस टू का उसका कोफैक्टर बता चुका हूं, बट तीन का नहीं बताया, तो तीन का यहां बताता हूं आपको मैं। जैसे देखो कैसे करेंगे, जैसे कोफैक्टर किससे डिनोट करते हैं, ए आई जे से डिनोट करते हैं। क्या होता है, माइनस एक की power I plus J into क्या होता है, एम आई जे होता है, ठीक है। अब जैसे मैंने कोफैक्टर निकालना है, एम ग्यारह दे रखा है, ये एम ग्यारह और तेरह का निकालता हूं मैं जैसे, तो मैंने निकालना जैसे ए ग्यारह, तो मैं यहां पे क्या लिखूंगा, माइनस एक की पावर, देखो आई प्लस जे का मतलब क्या है, एक प्लस एक, ठीक है। M I J, M I J का मतलब क्या है, एम ग्यारह। अब माइनस एक की पावर देखो, एक प्लस एक कितना हो गया, दो हो गया, यानी कि प्लस आ गया। एम वन इलेवन कितना है, एम इलेवन इलेवन है, तो ये भी हमारा कितना आ गया, इलेवन आ गया, ओके। अब हम जैसे क्या करते हैं, एम तेरह को और निकाल के दिखाता हूं आपको। जैसे क्या करोगे आप, एम तेरह, तो क्या होगा, माइनस एक की पावर, माइनस एक की पावर देखो क्या होगा, एक प्लस तीन, और यहां कितना हो जाएगा एम तेरह, ठीक है, एम तेरह होगा। जैसे देखो माइनस एक की पावर चार हो गया पॉजिटिव, एम तेरह कितना है तीन, तो ये भी कितना आ गया, तीन आ गया। बट जब जिसका ओड, जिसका सम है ना ओड आएगा, उसके आगे क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। क्या आएगा, नेगेटिव। जैसे ए बारह निकालोगे आप तो ए बारह में क्या करोगे, माइनस एक की पावर एक प्लस दो इंटू में एम बारह, ठीक है। तो एम बारह की वैल्यू हमने नहीं निकाली, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, तो माइनस एक की पावर क्या हो गया, तीन हो गया, तो ये क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। अब डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, जैसे डिटर्मिनेंट भी पूछा है इसका, तो डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, जैसे क्या है देखो, मैंने एक्सपेंड कर दिया फर्स्ट रो को, ज्यादातर जैसे इसको भी तो इसको भी एक्सपेंड कर सकते हैं फर्स्ट कॉलम को। जब आपको कहीं दिखाई दे दे कि जीरो है उस रो में या कॉलम में, तो आप उसको ले लीजिए, क्योंकि उसको करने से आसानी होगी। जैसे क्या करते हैं, जैसे हम देखिए क्या करेंगे, जैसे देखो फर्स्ट कोल फर्स्ट रो को एक्सपेंड किया, एक एक एज it is गुणा में हो जाएगा, देखो ये छूट जाएगा, ये पांच गुणा दो दस, माइनस माइनस प्लस, तो आपको पता है दस माइनस माइनस, अब प्लस में जीरो आ गया। देखो वैसे तो नेगेटिव आता है जीरो, यहाँ पे नेगेटिव आता है। डिटरमिनेंट निकालते टाइम यहाँ नेगेटिव क्यों आता है, क्योंकि ये कोफैक्टर की वजह से ही आता है। क्योंकि जब आप ए बारह निकालते हो ना, तो क्या होता है, माइनस एक की पावर एक प्लस दो एम बारह होता है, तो इसलिए यहाँ पे क्या आता है, नेगेटिव आता है, क्योंकि ये तो ए ग्यारह हो गया, ये बारह हो गया, ये ए तेरह हो गया, तो ए बारह नेगेटिव आता है। इसलिए डिटरमिनेंट निकालते टाइम चाहे आप रो रो को यूज कीजिए या कॉलम को, कॉलम यूज करोगे क्योंकि ये इक्कीस है तो भी क्या आएगा, ओड आएगा, तो ओड आएगा तो पावर जब ओड होगी क्या आएगा, नेगेटिव, तो बीच वाले में क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। यही क्या कारण है कि बीच में डिटरमिनेंट निकालते टाइम नेगेटिव आता है। फिर आपका चार एज it is, जैसे ये एज it is ये यूं का छूट जाएगा ये, तो तीन गुणा में एक माइनस पांच गुणा जीरो ये आ गया भाई, ठीक है। अब जैसे देखो माइनस माइनस प्लस ग्यारह, चार तीन बारह, तीन में से जीरो हो गया तीन, चार तीन बारह, बारह और ग्यारह कितने हो गए, तेईस हो गए। जैसे मैंने आपको बताया डेल से भी हम क्या यूज कर सकते हैं, डिटरमिनेंट को डिनोट कर सकते हैं। तो हमारा इसका आंसर कितना आया, ट्वेंटी थ्री। अब जैसे फिफ्थ सम है जी, फिफ्थ सम में क्या है, फिफ्थ सम में सेम एज it is है, मतलब इसमें डिटरमिनेंट निकालना है। डिटरमिनेंट हम निकाल सकते हैं, पीछे हम निकाल चुके हैं, बट यहाँ पे मैं है ना इसका फिफ्थ जो क्वेश्चन फिफ्थ का सिक्स्थ पार्ट कर रहा हूं, ठीक है। देखो जो मेरे को अच्छा लगा और इंपॉर्टेंट लगा वो कर रहा हूं मैं। जैसे देखो भाई डिटरमिनेंट निकालना है इसका, क्योंकि इसने बोला कि इवेल्युएट, इवेल्युएट का मतलब सोल्व कीजिए, इसकी वैल्यू निकालिए, और जो आपको दिखा रखा है जैसे डिटरमिनेंट साइन है तो डिटरमिनेंट निकालोगे। जैसे लेट ए, ए मान लिया इसको, ए के डिटरमिनेंट के, expand third row third column, third column क्यों एक्सपेंड कर दिया, क्योंकि मेरे को लगा कि एक जीरो है, छोटी रकम हो जाएगी और आसानी से सोल्व हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको बता चुका हूं जिसमें जीरो उसको आसानी से सोल्व करने में आसान रहेगा आपके लिए। जैसे देखो जब आप इसको एक्सपेंड करते हैं तो माइनस साइन अल्फा की मल्टीप्लाई में देखो ये छूट जाएगा जी, और ये छूट जाएगा, तो इसकी और इसकी मल्टीप्लाई माइनस इसकी और इसकी मल्टीप्लाई। देखो माइनस साइन बीटा, जब इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो साइन स्क्वायर बीटा हो जाएगा into sine alpha as it is. अब माइनस करोगे इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, देखो sine alpha as it is, cos beta और कोस बीटा क्या हो गया, कोस स्क्वायर बीटा हो गया, प्लस जीरो, क्योंकि जीरो के कुछ भी करोगे ना मल्टीप्लाई में जीरो आएगा, वो मैंने लिखा नहीं। अब कोस अल्फा, कोस अल्फा देखो क्या होगा, ये छूट जाएगी और ये छूट जाएगी, तो क्या होगा, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई माइनस इसकी मल्टीप्लाई, ठीक है। देखो जब इसकी इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर बीटा हो जाएगा। तो देखो क्या करोगे, cos, cos alpha as it is, तो cos square beta cos alpha यूं का यूं। देखो जब माइनस करोगे इसकी मल्टीप्लाई को तो माइनस है बाहर, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो क्या आया साइन स्क्वायर बीटा, क्या आया sine square beta cos alpha, ठीक है। अब जैसे देखो इसमें से माइनस बाहर ले लिया, इसमें से माइनस बाहर ले लिया और साइन अल्फा बाहर ले लिया, इसमें से माइनस साइन अल्फा बाहर ले लिया, मान के चलो ये कह देंगे हम, तो साइन अल्फा जब बाहर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर हो जाएगा और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो क्या हो गया साइन स्क्वायर अल्फा, यहाँ क्या बचा साइन स्क्वायर बीटा, यहाँ क्या बचा कोस स्क्वायर बीटा। ऐसे ही कोस अल्फा है तो कोस अल्फा यहाँ से कॉमन ले लिया तो क्या हो गया कोस स्क्वायर अल्फा हो गया। तो यहाँ क्या बचा कोस स्क्वायर बीटा, यहाँ क्या बचा साइन स्क्वायर बीटा। अब sine square beta plus cos square beta कितना होता है वन, एंगल अगर सेम है तो sine square plus cos square क्या होता है वन होता है। तो sine square alpha into one sine square alpha, cos square ये भी क्या आएगा वन, तो cos square alpha is equal to किसके आए वन के। तो हमारा आंसर क्या आया वन आया जी। अब जैसे सिक्स सम देखिए, सिक्स सम में क्या कहता है, prove that the determinant is independent of theta. मतलब पता क्या कहता है कि जब आप इसका डिटरमिनेंट निकालोगे ना, डिटरमिनेंट निकालोगे तो वो उत्तर उसमें थीटा में नहीं आएगा। इंडिपेंडेंट का मतलब पता क्या है, जैसे मान के चलो इसका उत्तर है ना कोस थीटा आ गया, तो थीटा आपने मान के चलिए पाई बाई टू पुट कर दिया तो आपका आंसर क्या आया जीरो आया। जब पाई बाई फोर पुट कर देंगे थीटा तो उत्तर आया एक बटा अंडर रूट दो। आपका उत्तर बार बार ये जो है चेंज हो रहा है, तो इसका मतलब ये डिपेंडेंट है। बट ये कहता है कि इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट का मतलब पता है क्या, कि जब आप इसका सॉल्यूशन करेंगे ना तो ये क्या आएगा इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा, यानी कि थीटा में आंसर नहीं आएगा या फिर ये थीटा पे डिपेंड नहीं होगा, मतलब इंडिपेंडेंट रहेगा। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है कि उस पे है ना थीटा कुछ भी पुट करो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो डिटरमिनेंट निकालते हैं। एक्सपेंडिंग क्या कर दिया हमने, एक्सपेंड कर दिया फर्स्ट कॉलम को, ठीक है, सॉरी एक्सपेंड कर दिया हमने फर्स्ट रो को, फर्स्ट रो को एक्सपेंड किया है, ठीक है, फर्स्ट रो को। तो जैसे देखो एक्स एज इट इज क्या होगा, इसकी इसकी मल्टीप्लाई माइनस ये minus x square minus one. अब क्या हो जाएगा माइनस साइन थीटा, आपको मैंने बता रखा है ये बारह, क्योंकि इसका ओड सम है तो नेगेटिव। अब क्या होगा ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, इसकी उसकी multiply minus x sine theta और क्या होगा माइनस कोस थीटा, ठीक है, प्लस अब कोस थीटा मल्टीप्लाई में ये छूट जाएगा, ये छूट जाएगा, इसकी इसकी मल्टीप्लाई क्या आ गया, माइनस साइन थीटा, और इसकी इसकी मल्टीप्लाई माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स कोस थीटा। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका क्या आया, जैसे देखो minus x cube minus x plus x sine square theta plus sine theta cos theta minus cos theta sine theta plus x cos square theta. जैसे ये तो मैंने पहले काट रखा sine theta cos theta minus plus ये कट जाएंगे, ठीक है। अब यहां से क्या आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन ले लिया तो क्या आया, sine square theta plus cos square theta. देखो x minus x cube as it is minus x, ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, वन, वन इंटू एक्स क्या आया, एक्स, एक्स से एक्स गया तो क्या आया, माइनस एक्स क्यूब। अब आप चेक कर सकते हैं ये थीटा पे इंडिपेंडेंट है, क्यों, क्योंकि थीटा तो आंसर में आया ही नहीं। आप थीटा कुछ भी लिखो लेकिन ये तो चेंज नहीं होगा, इसलिए ये क्या है, इंडिपेंडेंट। अब क्वेश्चन सात क्या कहता है, find the value of x, find the value of x for which det A vanishes where a is equal to. ये पता क्या कहता है कि इसका डेटरमिनेंट वेनिशेज होता हो जाता है, मतलब गायब हो जाता है। गायब होने का मतलब पता क्या है यहाँ पे कि इसका डेटरमिनेंट आपने जीरो के बराबर पुट करना है, इसका जो डेटरमिनेंट है आपने जीरो के बराबर पुट करना है, ठीक है, और आपकी किस एक्स की वैल्यू आ जाएगी। अब जो हमारा लास्ट टर्म है, लास्ट टर्म देखिए, लास्ट टर्म की प्रॉपर्टी मैं आपको पिछली वीडियो में बता भी चुका हूं। जैसे देखो, if A is equal to this then show that determinant of three A is equal to twenty seven determinant A. ये आपको मैं पिछली एक्सरसाइज उसी पिछली वीडियो में बता चुका हूं कि जब थ्री बाहर आता है ना तो जितने ऑर्डर की Matrix होती है उतनी पावर लेके बाहर आता है। तो ये बात बिल्कुल सही है, बट प्रूव करते हैं इसको। जैसे देखो स्टार्टिंग में क्या हमारे पास में ए Matrix गिवन है, ठीक है, इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, तीन से मल्टीप्लाई किया तो आपको पता है ये आ गया थ्री, आपको पता सभी एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगी। अब हम क्या करते हैं, थ्री ए Matrix का डेटरमिनेंट निकालते हैं। जैसे एक्सपेंडिंग फर्स्ट रो भी यूज कर सकते हैं, बट मैंने फर्स्ट कॉलम यूज कर दिया। क्यों कर दिया, क्योंकि दो जीरो आ रही, जल्दी हो जाएगा। तीन एज इट इज इसकी इसकी मल्टीप्लाई माइनस ये, तो छत्तीस माइनस जीरो प्लस जीरो कितना आ गया, तीन एज इट इज छत्तीस बच गया। छत्तीस तिया कितना होता है, एक सौ आठ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, ए का डेटरमिनेंट निकालते हैं। ए का डेटरमिनेंट निकाला तो क्या आया, जैसे ऐसे ही आप आसानी से निकाल सकते हो चार, ठीक है। Expanding first column, first column को एक्सपेंड किया। अब डेटरमिनेंट ए को सताईस से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आया, चार सताईस का कितना हो गया, एक सौ आठ। अब आपने क्या देखा, अब आपने ये देखा, जैसे देखो सताईस की जब चार से मल्टीप्लाई की ये आ गया भाई। अब ये आ गया ना, तो आपने क्या देखा कि थ्री ए का डेटरमिनेंट बराबर है ट्वेंटी सेवन ए का डेटरमिनेंट, क्या ये क्या आया आपके बराबर आए। वैसे ये क्या होती है, प्रॉपर्टी भी होती है, बट आपने यहाँ पे इसको शो करके भी दिखा दिया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। धन्यवाद।